अगर आपका भी वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, एक्सरसाइज कर नहीं सकते हो और चाहते हो कोई सिंपल सा उपाय जिससे कि आपका वज़न कम हो जाए, तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा Weight Loss ड्रिंक शेयर करूँगी जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। ना सिर्फ आपके Weight Loss के लिए ही बल्कि आपकी हेल्थ के लिए, आपके इम्यून सिस्टम के लिए ये ड्रिंक बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और मज़े की बात यह है कि इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आपको कोई भी ज़्यादा मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे आप चाय बनाते हो ना मॉर्निंग में, बस वैसे ही आपको इसे एक चाय की तरह बनाना है और यूज़ करना है।
किस तरह से इस ड्रिंक को आपको तैयार करना है आगे देखते हैं।
बहुत बार देखा जाता है कि आफ्टर डिलीवरी हस्बैंड वाइफ के रिलेशन ख़राब होने लगते हैं। हस्बैंड बार बार अपनी वाइफ से शिकायत करते हैं कि अब वो पहले की तरह नहीं रही। हालांकि ये एक नॉर्मल प्रोसेस है। जब आप नॉर्मल डिलीवरी से बच्चे को जन्म देते हैं तो vagina बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाती है, जो मसल्स होते हैं वो बहुत बुरे हाल से डैमेज हो जाते हैं। vagina में बहुत सारे इलास्टिक और कोलेजन टिश्यूज़ प्रोड्यूस होते रहते हैं जो कि मसल स्ट्रेंथ को बनाए रखते हैं और vagina को टाइट रखते हैं। जब आपका बेबी बर्थ होता है तो मसल्स बहुत ही बुरी हाल से डैमेज हो जाते हैं और कोलेजन और इलास्टिक टिश्यूज़ बनना भी बहुत कम हो जाता है। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है तो तब भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि आपकी जो मसल्स हैं वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाते हैं, कोलेजन टिश्यूज़ बनना बिल्कुल कम हो जाता है और नतीजा की vagina बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो जाती है। तो क्या ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे कि हम इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकें? जी हाँ, ऐसा तरीका है जिससे कि हम इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहला तरीका है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज की हेल्प से आप vagina की खोई हुई इलास्टिसिटी और मसल स्ट्रेंथ को वापस दोबारा से पा सकते हैं। गूगल आप करोगे तो बहुत सारी ऐसी एक्सरसाइजेस हैं जिससे कि आप इस समस्या से बिल्कुल पूरी तरह से छुटकारा पा सकते हैं। जो लोग अब एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं क्योंकि आफ्टर डिलीवरी हमारा वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, शरीर में भी वो ताकत नहीं रहती है कि आप एक्सरसाइज कर सकें, तो क्या और कोई तरीका नहीं है? जी हाँ, एक ऐसा तरीका, सिंपल तरीका मैं आपको बता रही हूँ। मेरे पास हैं ये Vg3 tablets जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। ये नेचुरल टैबलेट्स हैं एंड किसी भी तरह के केमिकल जैसे सल्फेट, पैराबेंस इसमें नहीं है, तो बेझिझक आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। यूज़ करने का तरीका इसके ऊपर आपको लिखा गया होता है कि किस तरह से आपको इसे यूज़ करना है। आप इसे डेली बेसिस पे भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप एक दिन छोड़ के नेक्स्ट डे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे परचेज करने का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, वहां से आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं या फिर Amazon पे डायरेक्टली जाकर के भी आप इसे चेकआउट कर सकते हैं।
चलिए अभी देखते हैं किस तरीके से आपको इस Weight Loss ड्रिंक को तैयार करना है। तो Weight Loss ड्रिंक को तैयार करने के लिए हमें चाहिए जीरा। जी हाँ, जो आप दाल सब्जी तड़के के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जीरा आपके स्वास्थ्य के लिए भी हीरे से कम नहीं है।
जीरा Weight Loss में आपकी काफ़ी हेल्प करता है। Weight Loss ही नहीं बल्कि कैंसर जैसी बीमारियों से लड़ने के लिए भी जीरा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हुआ है। जीरा पोषक तत्वों का भंडार है। इसमें energy, protein, fibre, calcium, magnesium, potassium, vitamin B six, vitamin C, vitamin A, vitamin E, vitamin K, fatty acids भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि आपकी Weight Loss के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। ये आपके इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग बनाए रखता है। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा लिया है, जिसे एक बर्तन में आप एक गिलास के साथ रात को भिगोने के लिए रख दोगे। अगर आपको याद नहीं रहा है, कई बारी हो जाता है कि हमें रात को याद नहीं रहता कि भिगोने के लिए डालना है, तो भी दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। अगर आप इसे इंस्टेंटली भी बनाना चाहते हैं तो भी मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन अगर आप इसे भिगो देते हो तो रात भर ये जब पानी में सोख हो करके थोड़ा फूल जैसा जाएगा और इसके जो पोषक तत्व हैं ना वो बढ़िया से ये रिलीज़ कर पाएगा। तो अच्छे रिजल्ट के लिए आप रात को भिगोने के लिए डाल लीजिए इसे और सुबह देखोगे आपकी सारा पानी जो है ना बिल्कुल येलो जैसा हो जाता है। तो आप इसे <clears throat> फिर गैस पे कुछ देर के लिए पकाओगे। अच्छी तरह से आपको पकाना है। अगर आप इंस्टेंटली बना रहे हो तब भी आपको यही करना है। एक गिलास पानी में आपको एक चम्मच जीरा गैस पे रख लेना है। बिल्कुल लो फ्लेम पे आपको इसे बॉईल करना है। आपको इसे तब तक बॉईल करना है जब तक कि आपका जो एक गिलास है वो आधा ना हो जाए, अगर आप इंस्टेंटली बना रहे हो तो। बाकी अगर आपने रात को भिगोने के लिए डाला है तो जिस तरीके से आप चाय को बॉईल करते हैं, तीन चार बॉईल आने दीजिए और उसके बाद आप अपनी गैस को बंद कर सकते हो। अब देखिए इस जो आपका ये जीरा है ना, इसे आप चाहें तो इसे छान करके अलग भी कर सकते हैं, सिर्फ पानी पानी ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको ऐसा नहीं करना है तो आप इसे जो जीरा है ना उसी के साथ ही यूज़ कर सकते हैं। जो जीरा है उसको भी चबा चबा करके खा सकते हो, क्योंकि जीरे में फाइबर भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अच्छे से बॉईल करके मैंने इसे छान लिया है। आप चाहें तो जीरे के साथ भी इसे यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच शहद का। शहद एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व तो इसमें पाए जाते हैं जो कि हमारे Weight Loss के लिए हेल्पफुल होते हैं। ये आपके मेटाबॉलिज्म रेट को भी बूस्ट करता है। लेकिन एक चीज़ का आपको खास ख्याल रखना है कि शहद आपका प्योर होना चाहिए। इन केस अगर आपके शहद में शुगर एडेड है तो ये आपके Weight Loss की जगह आपका वेट इंक्रीज भी कर सकता है। तो शहद अगर आपके पास प्योर है, आपको पता है कि नहीं ये बिल्कुल प्योर है, इसमें किसी तरह की शुगर नहीं है, तो ही आप लीजिएगा, अदरवाइज़ आप स्किप कर दीजिएगा।
शहद से ये होगा कि इसको एक बढ़िया जैसा टेस्ट भी मिल जाएगा और दूसरा शहद हमारे Weight Loss के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व शहद में पाए जाते हैं। तो जैसे भी आपसे पॉसिबल हुआ वैसे आप कीजिए। एंड इसके साथ ही हम इसमें नींबू, अगर आपका नींबू अच्छा रसीला है तो आधा भी चल जाएगा, लेकिन अगर थोड़ा कम रस है तो पूरा नींबू आप ले लीजिएगा। देखिए जो मैंने ये स्पून ले रखा है ना, तो इसे भर के एक पूरा स्पून मुझे नींबू के रस का इसमें ऐड करना है। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि नींबू के रस में साइट्रिक एसिड पाया जाता है, जो कि आपके मेटाबॉलिज्म रेट को बूस्ट करता है और तेज़ी से कैलोरीज को बर्न करता है। बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। विटामिन सी से भरपूर होता है, आपके इम्यून सिस्टम को भी ये बूस्ट करता है। अगर आप रेगुलरली नींबू का रस डेली सुबह मॉर्निंग में पीते हो तो आप देखोगे कि आपका वज़न ऑटोमेटिकली कम होता जाता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने आधा ही नींबू लिया है क्योंकि मेरा नींबू काफ़ी रसीला था। अच्छी तरह से इसे भी इसी गिलास में मिक्स कर लीजिए। अब देखिए इस ड्रिंक को आपको गरम-गरम ही पीना है। जैसे आप चाय पीते हो ना, उसी तरह से सिप सिप करते हुए चाय की तरह ही अगर आप इस ड्रिंक को पीते हो तो आपको इसके अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, एकदम से रिजल्ट देखने को मिलेंगे। बाकी अगर आपने ऐसा नहीं भी करना है तो भी गुनगुना करके भी आप पी सकते हो, तो जैसे भी आपसे सूटेबल हो। और इस ड्रिंक को आपको सुबह मॉर्निंग में खाली पेट पीना है, डेली आपको इसे पीना है। ये जो ड्रिंक है ना, इसे डिटॉक्स ड्रिंक के नाम से भी जाना जाता है। जीरे में मात्र सेवन कैलोरीज होती हैं, इसलिए वज़न घटाने के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो अगर आपसे पॉसिबल होता है तो चाय को आप स्किप कर दीजिए इस ड्रिंक के साथ, आप देखोगे कि आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं रह जाएगी। इस ड्रिंक के बाद ना आपको भूख भी कम लगती है, तो आपका ऑटोमेटिकली वेट घटता जाता है। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर का बटन जरूर दबा दीजिएगा। साथ ही इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए लेकर के आती रहती हूँ। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।